Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Shanu. बदलते मौसम में ख़ुद को स्ट्रॉन्ग रखना और इम्यूनिटी बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए आज मैं आपको ऐसी सब्ज़ी के बारे में बताने वाली हूँ जो बहुत कम लोग जानते हैं और ये सब्ज़ी आपके बॉडी को सभी ज़रूरी विटामिन्स देगी और आपको स्ट्रॉन्ग बनाने के साथ आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाएगी। ये सब्ज़ी नहीं औषधि है। मैं बात कर रही हूँ ककोड़े के बारे में और ये स्पेशली monsoon सीज़न में ही मिलते हैं। राजस्थान में इसे बोला जाता है किंकोड़े। इसका एक नाम और है और वो है kantola, क्योंकि ये दिखने में करेला जैसा होता है, बस साइज़ इसका छोटा होता है, इसलिए इसे meeha karela भी बोलते हैं और इंग्लिश में इसे बोलते हैं spiny gourd या spine gourd. तो कुछ नाम तो मैंने इसके आपको बता दिए, इनके अलावा भी इसके कई और नाम हैं। तो आज इसी से हम सब्ज़ी बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है। रेसिपी स्टार्ट करें इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे चैनल के नोटिफिकेशंस इजीली मिल सके। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने इन्हें साफ़ पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके बाद मैं इन्हें कट कर रही हूँ। मैं इन्हें राउंड शेप में कट कर रही हूँ, आप जैसे चाहें वैसे शेप में इन्हें कट कर सकते हैं और थिकनेस आपको कुछ ऐसी रखनी है। इनमें बीज भी होते हैं, अगर बीज कड़क हैं तो उन्हें निकाल लें और अगर नरम हैं तो ऐसे ही रहने दें। इस तरह से मैंने सारी सब्ज़ी कट कर ली है और सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम ककोड़े लिए हैं। इनमें अगर आप अंदर वाला पार्ट देखेंगे तो कोई वाइट कलर का है तो कोई ब्राउन कलर का, और आप ये ना सोचें कि ये जो ब्राउन कलर वाला पार्ट है ये ख़राब है। ऐसा होता है कि कोई वाइट कलर का आता है तो कोई ब्राउन कलर का। और इसमें जो छोटे वाले पीस होते हैं वो बड़े वाले पीसेस के कंपैरिजन में ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। कट करने के बाद अब इन्हें फ्राई करेंगे। हमारी सब्ज़ी को फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में हम गर्म करेंगे तीन बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म हो जाए तो इसमें डाल दें थोड़ी सी हींग, वन बाय फोर टी स्पून सौंफ, वन बाय फोर टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून हल्दी। गैस की फ्लेम लो कर दें और फिर इसमें डालें एक कटी हुई हरी मिर्च और फिर 10 से 15 सेकंड के लिए इन्हें भून लें। अब जो ककोड़े हमने काट रखे थे उन्हें कढ़ाई में डाल देंगे और अब दो मिनट के लिए इन्हें भून लेंगे।
दो मिनट तक अच्छे से भूनने के बाद इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और फिर इसमें डालें वन बाय फोर टी स्पून चीनी। चीनी हम इसलिए डालते हैं ताकि सब्ज़ी का जो कलर है वो ग्रीन रहे और ब्लैक ना पड़े। और अभी गैस की फ्लेम लो ही रखनी है। नमक और चीनी डालने के बाद इसे ऐसे ही छोड़ दें। मैं कभी भी सब्ज़ी को कवर नहीं करती हूँ क्योंकि कवर करने से सब्ज़ी का कलर ब्लैक हो जाता है। तो अभी भी हम इसे कवर नहीं करेंगे और पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और सब्ज़ी को पकने देंगे। और इस पाँच मिनट के दौरान जब सब्ज़ी पक रही हो तो बीच-बीच में आप चम्मच से इसे चलाते रहें। पाँच मिनट के बाद ककोड़े को चेक करेंगे। अगर नरम हो गए हैं तो आगे मसाले डालेंगे, लेकिन अगर नरम नहीं हुए हैं तो इसे तीन से चार मिनट के लिए और लो फ्लेम पर पकने देंगे। हमारे तो ये ककोड़े पाँच मिनट में ही नरम हो गए हैं, तो अब इसमें आगे के मसाले डालेंगे। ककोड़े नरम हो गए हैं तो अब इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और फिर डाल देंगे वन टेबल स्पून धनिया पाउडर। अब इन मसालों को सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक पका लेंगे। अगर आपको इस सब्ज़ी को और ज़्यादा चटपटा और तीखा बनाना है तो आप इसमें अमचूर पाउडर और गरम मसाला भी डाल सकते हैं। मैंने नहीं डाले हैं, लेकिन अगर आपको इनका टेस्ट पसंद है तो आप इन दोनों चीज़ों को भी सब्ज़ी में डाल सकते हैं। अब दो मिनट के बाद आपके ककोड़े की कुरकुरी सब्ज़ी बनकर तैयार है। सब्ज़ी बनकर तैयार है तो इसे गर्मा-गर्म पराठे या रोटी के साथ सर्व करें। आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे चैनल के जो भी नोटिफिकेशंस हैं वो जल्दी ही मिल सकें। और मैं मिलूँगी आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.